हेलो एवरीवन, आइए स्टार्ट करते हैं अपना सेशन ब्रेनस्टॉर्म का, जो आपको प्रीवियस सेशन के अंदर हमने एक सवाल दिया था, उस सवाल को आज हम डिस्कस करने वाले। सवाल ऑर्गेनिक का बहुत ही प्यारा सवाल था और मुझे पता है मैक्सिमम स्टूडेंट ने उस सवाल को सही किया होगा। और बता दूं बेटा, इस तरीके के सवाल कई बार JEE Advanced भी पूछ लेता है। क्या करेगा, ऑर्गेनिक के अंदर आपका फिजिकल अटैच करके। तो आओ देखते हैं सवाल क्या था हमारे पास। तो सवाल था the weight percentage of hydrogen, यानी करना क्या है सवाल के अंदर, आपको परसेंटेज वेट निकालना है हाइड्रोजन का। इज इन क्यू, यानी क्यू क्या है आपका यहाँ पर, जो मेजर प्रोडक्ट बना है बेटा उसके अंदर मुझे परसेंटेज हाइड्रोजन फाइंड आउट करना है। From in the following reaction, reaction given है आपको NaOH 623 degree आपकी केल्विन 300 ATM पर and concentrated H2SO4 and KNO3 आपको दे रखा है। तो आओ देखते हैं क्वेश्चन का Solution कैसे करेंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं, रिएक्शन लिखते हैं। तो रिएक्शन क्या है बेटा, क्लोरोबेंजीन है। क्लोरोबेंजीन पर मैं रिएक्शन किसकी करा रहा हूं, यहाँ पर NaOH की रिएक्शन करा रहे हैं। और आपको टेम्परेचर भी हाई दे रखा है, प्रेशर भी हाई दे रखा है, डाउस प्रोसेस का नाम सुना ही होगा। क्या करेगा बेटा ये, ये आपका क्या करेगा, Cl को सब्स्टिट्यूट कर देगा और वहां पर क्या जोड़ देगा, OH जोड़ देगा। यानी किसका फॉर्मेशन हो गया यहाँ पर, फिनॉल का फॉर्मेशन हो गया। और फिनॉल का फॉर्मेशन होने के बाद क्या है, बेंजीन है बेटा, थोड़ा देख लेना अच्छे से, दिस इज बेंजीन। फिनॉल का फॉर्मेशन हो, उसके बाद मैं क्या करा रहा हूँ बेटा, concentrated H2SO4 and then आपका क्या है, KNO3। तो यहां से मुझे एक बात साफ समझ में आ रही है, क्या समझ में आ रही है सर, ये तो नाइट्रेशन करेगा। नाइट्रेशन तो करेगा लेकिन सर ऑर्थोपैरा पे करेगा नहीं सर, यहां पर ये कंसंट्रेटेड वर्ड दे रखा है। कंसंट्रेटेड का मतलब देखा जाए तो सर एक्सेस भी है मेरे पास, यानी NO2 ज्यादा अमाउंट में, K N O, KNO3 ज्यादा अमाउंट में है, तो ये क्या करेगा सर, ये ऑर्थोपैरा दोनों सब्स्टिट्यूटेड करेगा, यानी जो बनने वाला एसिड है वो क्या हो जाएगा, NO2 then NO2 and then हो गया बेटा मेरा NO2। यानी ये क्या बन गया मेरे पास, जो फाइनल कंपाउंड Q का फॉर्मेशन हो गया। यहां पर किसका फॉर्मेशन हो गया, फाइनल कंपाउंड Q का फॉर्मेशन हो गया। अब सवाल ने क्या पूछा है, सवाल पे वापस आते हैं। सवाल ने कहा Q के अंदर percentage of hydrogen find out करना है, तो मुझे क्या निकालना पड़ेगा, इस मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर मास निकालना पड़ेगा। तो इस मॉलिक्यूल का अगर मैं मोलर मास फाइंड आउट करूं क्या फाइंड आउट करने वाला हूं मैं, इसका मोलर मास फाइंड आउट करने वाला हूं। तो मोलर मास फाइंड आउट करेंगे तो आओ पहले इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो जाएगा, कितने कार्बन है देखा जाए, नहीं नहीं सर कार्बन तो यहाँ पर छः ही प्रेजेंट है, सेवन नहीं है सर। कार्बन कितने हैं यहाँ पर, सिक्स कार्बन हो गए। देन उसके बाद अगर मैं किसकी बात करूं, नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन कितने हैं बेटा मेरे पास, थ्री नाइट्रोजन हो गए। ऑक्सीजन अगर काउंट करोगे टू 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 एंड वन, कितने हो गए ऑक्सीजन बेटा, सेवन ऑक्सीजन हो गए, तो कितना हो जाएगा ओ सेवन। एंड हाइड्रोजन कितने हैं, हाइड्रोजन है वन टू एंड थ्री, कितने हाइड्रोजन हो गए, थ्री हाइड्रोजन हो गए। क्या लिख दिया, एच थ्री। देन क्या करेंगे, मॉलिक्यूलर मास लिखते हैं सभी के, आपको पता है ट्वेल्व इंटू सिक्स, कार्बन का ट्वेल्व होता है, प्लस नाइट्रोजन का कितना बेटा फोर्टीन इंटू थ्री, प्लस ऑक्सीजन का कितना होता है सिक्सटीन, यानी कितना हो जाएगा सिक्सटीन इंटू सेवन प्लस हाइड्रोजन का वन इंटू थ्री, यानी वन होता है हाइड्रोजन का। तो यहाँ पर टोटल मॉलिक्यूलर मास कितना निकल के आ गया, वो निकल के आ गया टू टू नाइन। अब मुझे क्या निकालना है, परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन कैलकुलेट करना है। तो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूलर मास कितना, वन होता है। कितने हाइड्रोजन है टोटल, थ्री हाइड्रोजन प्रेजेंट है। टोटल मॉलिक्यूलर मास कितना है मेरे पास, टू टू नाइन प्रेजेंट है। और परसेंटेज के लिए क्या करेंगे, हंड्रेड कर देंगे। तो यहां से जो मेरा परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन निकल के आएगा वो अप्रोक्सीमेटली, अप्रोक्सीमेटली निकल के आएगा वन पॉइंट थ्री टू परसेंट निकल के आएगा। यानी इस क्वेश्चन का आंसर कितना हुआ, वन पॉइंट थ्री टू, या हम बोल सकते हैं वन पॉइंट थ्री टू या वन पॉइंट थ्री वन भी होता है, अप्रोक्सीमेटली इतना ही निकल के आता है। तो देखा जाए बेटा तो इस सवाल के अंदर देखा जाए तो कितना, अगर मुझे रिएक्शंस पता है, यानी सिंपल सी रिएक्शन पूछी है, अगर मुझे सिंपल सी रिएक्शन पता है तो इस सवाल को भी मैं बहुत आसानी से सॉल्व कर सकता हूँ। बहुत इजी सवाल था और मुझे पता है मैक्सिमम बच्चों का सही हुआ होगा। जिन जिन बच्चों का सही हुआ है क्या करना है, कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना है कि it's my right my right. बिल्कुल इसी तरीके के सवाल आते रहेंगे। और नेक्स्ट मैं आपको क्या करना है भाई, हमारा चैलेंज है, तो मैं आपको क्या करने वाला, ब्रेनस्टॉर्म का नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आपको शो होने वाला है। क्या करना है, नेक्स्ट सेशन आने से पहले सवाल को सॉल्व करना है और उसका आंसर सभी को करेक्ट देना है। मुझे पता है बच्चे इतने अच्छे हैं कि वो बहुत ही सारे आंसर एकदम करेक्ट देंगे। तब तक के लिए थैंक यू एवरीवन।